पुरानी फिल्मों में आपने कपटी लाला को देखा होगा, भ्रष्ट मास्टर को देखा होगा और भ्रष्ट पुजारी को देखा होगा। उनका नाम था c s dubey, जो कि पुरानी फिल्मों में हर दूसरी फिल्म में आपको देखने को मिल जाते थे। दोस्तों, यहाँ पर लोग सच में ही उनसे नफरत करने लगे थे, उनकी एक्टिंग इतनी रियल हुआ करती थी। आज यहाँ पर उनकी मौत का सच और फिल्मों में किस तरह से आए थे वो सारी जानकारी आज हम यहाँ पर लेकर आए हैं। पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं Sudesh kumar और फिल्मी कहानी चैनल में आपका स्वागत है। c s dubey 50 और 60 के दशक में बॉलीवुड में कपटी पुजारी और धूर्त लाला बनकर मशहूर हुए थे c s dubey। मध्य प्रदेश के कन्नौज में इनका जन्म 4 सितंबर 1924 को हुआ था। और दोस्तों, इनका पूरा नाम तो chandrashekhar dubey था, पर पहचान इनको c s dubey के नाम पर ही ज़्यादा मिली थी बॉलीवुड के अंदर और लोगों के बीच में। c s dubey बड़े क्रांतिकारी विचारों के थे और देशभक्ति का जज्बा इनके अंदर कूट कूट कर भरा हुआ था। दोस्तों, महात्मा गांधी के 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में भी इन्होंने बढ़ चढ़ कर भाग लिया था और सिर्फ 18 साल की उम्र में ही उस आंदोलन के ज़रिए इनको जेल जाना पड़ गया था, इनकी गिरफ्तारी हो गई थी। जेल से छूटने के बाद इन्होंने मध्य प्रदेश को छोड़ने का ही फैसला ले लिया था और बम्बई चले आए थे। दोस्तों, इन्होंने कभी एक्टर बनने की सोची भी नहीं थी, लेकिन जब मुंबई गए थे तो इनको नया काम चाहिए था, पेट पूजा करने के लिए, पेट पालने के लिए। तो किस्मत ने इनको मशहूर डायरेक्टर अमिया चक्रवर्ती से मिलवा दिया था और वहाँ पर इन्होंने काम मांगा था। तो यहाँ पर अमिया ने इनको अपने सेट पर ऑफिस बॉय की नौकरी दे दी थी। अब यह उनके सेट पर ऑफिस बॉय की नौकरी किया करते थे। दोस्तों, यहाँ पर यह काबिल बहुत थे, हर काम को एक मिनट में सीख जाया करते थे। dubey अपनी काबिलियत से कुछ ही समय में प्रोडक्शन मैनेजर और असिस्टेंट डायरेक्टर वहाँ पर बन जाते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, उन्नीस सौ उनचास में बॉलीवुड में कदम रखने वाले c s dubey ने उन्नीस सौ तिरपन में देवानंद की फिल्म पतिता की थी और यहाँ पर इसी फिल्म से इन्होंने हिंदी सिनेमा में अपनी पहचान बनाई थी, यानी कि पहली फिल्म इनकी पतिता थी जो कि देवानंद की थी। इस फिल्म में उनका रोल भीखू चाचा का रोल था और यह रोल लोगों को खूब अच्छा लगा था, लोगों ने इस रोल को काफ़ी पसंद किया था। फिर 1955 में आई फिल्म सीमा, सीमा के अंदर भी इनका रोल था और इनका रोल था बांके लाल। बांके लाल का इनका रोल था जो कि बहुत ही प्रसिद्ध हुआ था और जिनके ऊपर लोग इन्हें पहचानने लगे थे। अभिनेता का हुलिया ही कुछ ऐसा था, यानी कि नैन नक्श ही कुछ ऐसे थे कि इनको फिल्मों में नेगेटिव रोल ही मिला करते थे, यानी कि क्रूर आदमी के रोल इनको ज़्यादातर मिला करते थे।
c s dubey की अदाकारी तो इतनी सच्ची लगती थी कि जब लोग फिल्म देखने के लिए जाया करते थे, उस ज़माने में भोले भाले लोग हुआ करते थे, तो जैसे ही स्क्रीन पर इनको देखा करते तो इन्हें गालियां देने लगते थे, बिना कुछ कहे ही, बिना कुछ करे ही। तब तक फिल्म में ये कुछ करते भी नहीं थे, तभी इनको गालियां पड़ना स्टार्ट हो जाया करती थी, क्योंकि उस ज़माने में भोले भाले लोग थे, वो इन चीज़ों को सच जाना करते थे। उस दौर में कपटी पुजारी, धूर्त व्यापारी, भ्रष्ट मास्टर या सूदखोर लाला के किरदारों के लिए जैसे c s dubey ही बनाए गए थे। दोस्तों, यहाँ पर इन रोल में से कोई भी रोल अगर किसी फिल्म में होता तो c s dubey को ही आमंत्रित किया जाता, इनको ही वह रोल दिया जाया करता था। मगर कम ही लोगों को पता होगा, अगर किसी फिल्म में संस्कृत या हिंदी बोलने वाले पंडित का रोल हुआ करता था तो c s dubey को ही बुलाया जाता था, क्योंकि यह संस्कृत और हिंदी के विद्वान थे उस ज़माने में। दोस्तों, फिल्मों में बुरे रोल करने वाले c s dubey असल में एक बड़े ही समाज सेवी थे। लोग कहते होंगे भाई ये तो बड़े क्रूर होंगे, अत्याचारी होंगे, लेकिन रियल लाइफ में, असली ज़िंदगी में यह बहुत ही बहुत ही एक तरह से कहते हैं समाज सेवी थे, लोगों की भलाई करने वाले थे। अपनी फिल्मों में से जो कमाई होती थी तो उस कमाई का कुछ हिस्सा यह गरीबों में बांटते और गरीबों के बच्चों को पढ़ाने में ही उस पैसे को खर्च किया करते थे, यानी कि समाज सेवा अच्छी तरह से किया करते थे। दोस्तों, यहाँ पर ये शादीशुदा भी थे, इनकी तीन बच्चे थे, दो बेटे और एक बेटी। dubey की कुछ यादगार फिल्में यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ, जिनसे इनको नाम मिला, जिनसे इनकी पहचान बढ़ी। मिस्टर एंड मिसेस पचपन, कठपुतली, तीसरी कसम, खिलौना, रोटी कपड़ा और मकान, मैं तुलसी तेरे आंगन की, अंगूर और राम तेरी गंगा मैली हो गई। ये कुछ इनकी यादगार फिल्में हैं जिन फिल्मों के जरिए इनको बहुत ही अच्छी पहचान मिली, घर घर तक इनकी पहुंच बन गई थी। इन फिल्मों ने ही एक्टर को चरित्र अभिनेता के रूप में भी इनको स्थापित किया था। दोस्तों, कम ही लोगों को पता होगा कि dubey के अभिनय की नकल बाद में प्रेम चोपड़ा तक भी किया करते थे। c s dubey सिर्फ फिल्म ही नहीं, रेडियो की भी जानी पहचानी हस्ती हुआ करते थे उस ज़माने में। यहाँ पर रेडियो पर एक प्रोग्राम आया करता था हवा महल, उसको यही होस्ट किया करते थे। और एक और दूसरा प्रोग्राम आया करता था फौजी भाइयों का प्रोग्राम, उसमें इनकी ही आवाज़ सालों तक जादू करती रही थी। यहाँ पर यह बहुत ही प्रसिद्ध थे रेडियो के अंदर भी। इनकी मौत उनहत्तर साल की उम्र में ही हो गई थी, लेकिन दोस्तों यहाँ पर इनकी मौत का कारण अभी तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। कुछ लोग कुछ कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं इनको हार्ट अटैक हुआ था और फिर दिल का दौरा पड़ने की वजह से 28 सितंबर उन्नीस को इनकी दर्दनाक मौत हो जाती है, लेकिन अभी तक इनकी मौत का कारण असल में किसी को भी पता नहीं है। यहाँ पर जो कपटी लाला का रोल निभाया करते थे c s dubey, इनकी आपको कौन सी फिल्म अच्छी लगती थी, कौन सा रोल इनका अच्छा लगता था? ये बहुत ही एक संजीदा कलाकार थे जिन्होंने सिनेमा की दुनिया में एक मक्कार आदमी की भूमिका को इस तरह से प्रेजेंट किया था लोगों के सामने कि लोग इनसे ही नफरत करने लगे थे उस दौर में, क्योंकि उस दौर में भोले भाले लोग हुआ करते थे, लोगों को पता नहीं होता था कि यह पर्दे पर यह सिर्फ एक्टिंग कर रहे हैं, असल ज़िंदगी में यह ऐसे लोग नहीं हैं। तो इन्होंने दोस्तों कभी भी एक्टर बनने का नहीं सोचा था, लेकिन किस्मत ने इनको डायरेक्टर से मिला दिया और फिर उसके बाद वहाँ पर काम मिला और अपनी काबिलियत के दम पर यह एक्टर बने और धीरे-धीरे इन्होंने अपना नाम पूरे हिंदुस्तान में फैला दिया था। तो यहाँ पर आपको इनकी कौन सी फिल्म, कौन सा डायलॉग और कौन सा रोल आपको अच्छा लगता था, आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और हमारा यह प्रोग्राम आपको कैसा लगता है इसके बारे में भी आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें और हमें बताएं, जिससे कि हमारी हिम्मत और बढ़े और इस प्रोग्राम को और आगे तक हम लेकर जाएं। अगला प्रोग्राम मैं बहुत जल्दी फिर से लेकर आऊँगा किसी नए कलाकार के ऊपर, उसकी जीवनी के ऊपर, उसके जीवन चरित्र के ऊपर। तब तक आप खुश रहें और सुरक्षित रहें, सावधान रहें। जय हिंद, जय भारत।